Welcome back student at the Twinningsis Drawing Academy platform. और इस वीडियो में मैं आपको इस alekhan में कलर फिल करके दिखाऊंगी। ओके, इस alekhan को कैसे बनाना है उसकी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दी है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप जाके वो alekhan बनाने वाली वीडियो देख सकते हैं। और मैंने साइड में कलर भी मेंशन कर दिए हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, वेल मैं सारे दिखा के भी बनाऊंगी आपको कि कैसे ये सब बनाना है। और ये देखिए थ्री नंबर का ब्रश है, पहले मैंने ब्लू मिलाया और बिल्कुल थोड़ा सा ब्लैक मिलाया है इसमें, ताकि जो बेस का कलर है वो थोड़ा सा डार्क ब्लू हो सके। बट ब्लू तो डार्क होता ही है, आ, मैं इसमें थोड़ा सा ब्लैक इसलिए मिलाऊंगी ताकि जो हमारा टेक्सचर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाए। आ, क्योंकि जब आप कभी ब्लू डायरेक्टली ब्लू अप्लाई करोगे अपने बेस में तो बेस का एरिया थोड़ा ब्रॉड होता है, that is चौड़ा हमारा एरिया होता है, तो वहाँ पे ब्लू कलर ना बे जो हमारा आ, मतलब जो पेज का कलर है वो पेज के कलर के साथ ना पूरा मिक्स नहीं हो पाता, और ब्लू के साथ साथ नीचे के बेस कलर जो पेज का कलर है उसके वाइट कलर आपको दिखाई देने लगते हैं। इसलिए मैं ब्लैक मिला के थोड़ा सा उसको थिकर और थोड़ा सा डार्क कर लूँगी ताकि हमारा जो पेज का कलर है वो ना दिखे। ठीक है, और फिर हम इसको फर्मली हैंड से ट्रिपल ज़ीरो थ्री नंबर का ब्रश यूज़ करके आप इसको फिल कर लेंगे अपने पूरे बे, बेस एरिया में। ठीक है, एज you can see मैंने वन थर्ड पार्ट कुछ पार्ट इसके कलर कर दिए हैं और ऐसे ही बिल्कुल पतले ब्रश का यूज़ करके जहाँ पे पतली एरिया है वहाँ पे पतले ब्रश और जहाँ थोड़ी थोड़ी चौड़ी एरिया वहाँ पे चौड़े ब्रश का यूज़ करके आप बेस में कलर को फिल कर लीजिए। हियर यू कैन सी मेरा बेस में कलर फिल हो गया है और मैं अब फ्लावर को कलर कर रही हूँ। सो फ्लावर को कलर करने के लिए मैंने चूज़ किया है स्काई ब्लू कलर। और हाँ, एक बात का ये ध्यान रहे, ये नॉर्मल स्काई ब्लू कलर नहीं है और ये थोड़ा सा लाइट स्काई ब्लू कलर है, that is sky blue colour में मैंने थोड़ा सा वाइट मिला के इसको स्मूथ टेक्सचर दे दिया था और फिर मैंने इसकी आउटलाइनिंग की है प्रॉपर स्काई ब्लू कलर का यूज़ करके। सो, ये थोड़े थोड़े डिफरेंसेस हैं जिसकी आपको पता होनी चाहिए कि कौन से कलर का यूज़ करके आप आउटलाइन दें और कौन से कलर का यूज़ करके आप इसके इनर एरिया को फिल करें। सो, जो अभी जस्ट इसके पहले मैंने जो स्काई ब्लू कलर की आउटलाइनिंग दी वो थोड़ा मोटा है, आप इसको देख पा रहे हैं। ये इसलिए किया ताकि ये इनर शेड की तरह वर्क करे और जो साइड साइड से मैं अभी आउटलाइनिंग दे रही हूँ वो डार्क ब्लू कलर है। ये नॉर्मली डार्क ब्लू कलर जो हमारे ट्यूब कलर में अवेलेबल होता है और उसके हम एकदम ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ करके उसकी बहुत फाइन और थिन आउटलाइनिंग देंगे। हाँ, और लगे हाथ मैं आपको ये बता दूँ, ये जो alekhan है class 12th वाले बच्चों के लिए है। अगर class 10th वाले बच्चे देख रहे हैं तो मेक श्योर लास्ट में मैं इसमें टेक्सचर प्रोवाइड करूँगी, आप वो टेक्सचर ना लगाएं, ठीक है, क्योंकि टेक्सचर 12th वाले बच्चों के लिए होता है, class 10th वाले बच्चों के लिए नहीं। सो, आप इस बात का ध्यान रखें, आप ये टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं class 10th वाले बच्चे, बट टेक्सचर नहीं बनाइएगा, जो लास्ट में मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि टेक्सचर कैसे बनाया जाता है। ठीक है, सो आप यहाँ पे देख ही सकते हैं इनर आउटलाइनिंग के साथ साथ मैंने आउटर आउटलाइनिंग भी दी। और यही सारे डिफरेंसेस हैं अदर वाले alekhan में और ये alekhan में, क्योंकि आपको Twinningsis Drawing Academy पे अगर आप आए ही हो तो यहाँ पे आपको बहुत रिलेवेंट बहुत अच्छे alekhan मिलेंगे। आ, मैं क्या कहूँ आगे, <laughs> ठीक है, आप तो समझदार। सो, यहाँ पे वेल uh, मुझे तो नहीं लगता आपको कोई डाउट होता होगा। वेल, जो भी डाउट होते हैं मैं उसको uh, अगर आप कमेंट करते हैं तो मैं ज़रूर उसकी क्लैरिटी आपको प्रोवाइड कर देती हूँ। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो वहाँ भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। ओके, या फिर अगर आप टेलीग्राम डाउनलोड किए हैं तो वहाँ पे Twinningsis Drawing Academy प्रैक्टिशनर डालेंगे तो भी आ जाएगा, या फिर Twinningsis Drawing Academy डालेंगे तो भी आप हमारे चैनल विजिट कर सकते हैं वहाँ पे। सो, यहाँ पे आप ये देख पा रहे होंगे कि मैं भी ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ कर रही हूँ। जस्ट मिड वाले पेटल में हम आउटलाइनिंग दे रहे हैं और यहाँ पे मैं डार्क ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ। मैं इसको बहुत आराम आराम से इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको हर वो लाइन हर स्टेप समझ में आ जाए जिसकी आपको नीड है, क्योंकि class 12th वाले के लिए मैंने देखा है कि ज़्यादा alekhan अवेलेबल नहीं है यूट्यूब पे। सो दैट्स वाई आज मैंने ये सोचा कि ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए भी बनाना चाहिए। सो, मैंने स्टार्ट किया है ये भी, और कुछ alekhan अभी हैं हमारे चैनल पे तो आप वो भी देख सकते हैं जा करके, बट ये alekhan थोड़ा सा न्यू होगा आपके लिए। सो uh, so, अगर आपको कोई डाउट होता है तो प्लीज़ आप हमें ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे देखिए ट्रिपल तीन नंबर का ब्रश यूज़ करके मैंने इनर शेड को थोड़ा सा मोटा किया है ताकि जो हमारा फ्लावर है वो थोड़ा सा और इन्हांस्ड हो सके और जो हमारा इनर शेड है वो बहुत अच्छे से उभर के आ सके। सो, ये तीन नंबर का ब्रश यूज़ करके हम ये इनर शेड प्रोवाइड करते हैं। ओके, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डिफरेंसेस जो हमारे साइड के नीचे के कुछ पेटल्स बचे हुए हैं और जो कुछ पेटल्स में हमने इनर शेड बहुत अच्छे से दे दिया है। ठीक है, सो अभी इनर शेड बनाने के लिए आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपका ब्रश बहुत नीट क्लीन होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए, बहुत साफ़ होना चाहिए आपका ब्रश। अदरवाइज जो ब्रश में एक्सेस कलर लगे रहते हैं वो इधर उधर फैल सकते हैं। सो मेक श्योर जब आप इनर शेड प्रोवाइड कर रहे हैं तो ब्रश बहुत अच्छे से क्लीन होना चाहिए, बस उसमें थोड़ा सा पानी लगा होना चाहिए। और आउटलाइन का जो पार्ट कलर होता है ना उसी को हम अंदर स्प्रेड करके उसे हल्का हल्का टेक्सचर प्रोवाइड कर देते हैं ताकि हमारा जो alekhan है वो थोड़ा सा सुंदर हो जाता है। ठीक है, सो ये सारी टेक्निक है जो मैं आपको हमेशा बताती रहती हूँ और जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो बहुत अच्छी खासी अभी तक alekhan बना पा रहे हैं। मैंने उन, मतलब जो हमारे टेलीग्राम पे जो बच्चे जुड़े हुए हैं वो बहुत अच्छी खासी पेंटिंग सॉरी <laughs> alekhan बना पा रहे हैं। वेल, मैंने उन्हीं उनकी ड्राइंग्स देखी है, बहुत अप्रिशिएशन मिलता है हमें कि हाँ हमारे चैनल से बहुत लोगों को हेल्प हो रही है। और हाँ, आपको ये वीडियो कैसा लगेगा लास्ट में मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है, क्योंकि आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपको ये वीडियो नहीं पसंद आते तो डिसलाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर पसंद आती है तो लाइक किए बगैर मत जाइएगा। ओके, और आप हमारे चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है।
चलिए फटाफट से आउटलाइनिंग कर लेते हैं। सो, यहाँ पे आउटलाइनिंग हो गई है। अब फ्लावर में बारी है कुछ टेक्सचर्स प्रोवाइड करने की। सो, यहाँ पे ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ करके डार्क ब्लू कलर का यूज़ करेंगे हम, उसमें जिगजैग लाइन प्रोवाइड करेंगे। एज you can see मैं यहाँ बहुत आराम से आपको दिखा रही हूँ ताकि आप देख के समझ जाओ कि ये alekhan में टेक्सचर्स कैसे प्रोवाइड किए जाते हैं। यही है कि आप अपने फ्लावर में भी टेक्सचर दे सकते हैं, अपने बेस में भी टेक्सचर प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे आपका जो क्लास जो alekhan है वो class 12th के लायक लगने लगेगा। क्योंकि आप खुद सोचो class 10th में भी alekhan, class 12th में भी alekhan, तो डिफरेंसेस क्या है। सो, यही सारी बेसिक डिफरेंसेस हैं जो आपके class 12th के alekhan को डिफरेंट बनाती है class 12th के alekhan से। अगर आप class 10th के बच्चे हैं और ये alekhan वाली वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको यही सजेशन दूंगी, प्लीज़ class 12th में alekhan मत लीजिएगा, that is very tough. जो बिगनर बच्चे हैं वो अगर नहीं चाहते, वो मतलब alekhan बहुत सीखना चाहते हैं, उन्हें बहुत पसंद है, तो मेक श्योर जो नाइन्थ वाले बच्चे हैं वो अभी से प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दें। और अगर 12th में alekhan लेना चाहते हैं तो, अगर नहीं लेना चाहते हैं तो class 10th के लिए ही प्रैक्टिस कीजिए। ये वीडियो आपके लिए नहीं है, class 12th वाले बच्चों के लिए है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने just to top to bottom shading provide की है हमारे डाउनवर्ड सिपल्स में। और यहाँ पे मैंने ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ किया है प्लस ब्लू कलर के साथ। ये डार्क ब्लू कलर है जो मैंने आउटलाइनिंग के लिए, सॉरी बेस के लिए बनाया था, जस्ट वही वाला कलर है और उसको फिल कर दिया है। और आप यहाँ पे ये सोच रहे होंगे कि बेस में भी ब्लू कलर है, फ्लावर में भी ब्लू कलर है और मैं इसमें डंडियों में ग्रीन कलर डालूंगी तो डिफरेंसेस क्या आएगा। सो, आप यहाँ पे डिफरेंसेस ये देख सकते हैं कि जब हमारा एक मोर है, मोर को हमें किसी ना किसी डिफरेंट कलर से करना ही होगा। अगर आप फ्लावर को किसी डिफरेंट कलर से कर देते तो मोर को हमें ब्लू कलर से करना होता, बट वो आइडिया मैं चेंज करने जा रही चाह रही थी, इसीलिए मैंने सोचा कि फ्लावर को सेम कलर फिल करते हैं और जो हमारा पिकक है उसे डिफरेंट बनाते हैं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा कि हमारा जो पिकक है वो कैसा बन के तैयार हुआ है। सो, चलिए फटाफट से इसको शेडिंग ख़त्म करते हैं और आते हैं हमारे अदर एलिमेंट्स पे। सो, अब बारी है टेक्सचर प्रोवाइड करेंगे क्योंकि हमारा शेडिंग तो हो गया है। अब फ्लावर के मिड वाले सिपल्स पेटल्स में हम प्रोवाइड करेंगे टेक्सचर, जो कि जिगजैग टेक्सचर होगा। और यहाँ पे भी मैं डार्क ब्लू कलर का ही यूज़ करूँगी और बॉटम वाले सिपल में भी हम वही सेम टेक्सचर प्रोवाइड करेंगे ताकि हमारा जो कि फ्लावर है, लीफ है, सॉरी लोटस है, वो थोड़ा सा अच्छा दिखे और डिफरेंट दिखे, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ये जो लोटस है वो बनके तैयार हो गया है। सो, अब बारी है हमारे दूसरे एलिमेंट्स को कलर करने की। यहाँ पे मैंने स्टेम चूज़ किया है और स्टेम में मैं सबसे पहले पैरेट ग्रीन कलर फिल करूँगी। यहाँ पे आपको ये बता दूँ, ग्रीन की आप डिफरेंट कैटेगरीज यूज़ कर सकते हैं, that is dark green, light green, mid green, yellowish green, ये सारे ग्रीन कलर आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि मैम आपने तो बहुत सारे कलर यूज़ कर दिए, तो बच्चों वो काफ़ी सारा कलर नहीं होता है। एक्चुअली हम कलर्स की कैटेगरीज यूज़ कर सकते हैं, एक ही कलर के डिफरेंट डिफरेंट शेड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखो कि मैं कहीं कहीं पैरेट ग्रीन कलर फिल कर रही हूँ तो कहीं मैं डार्क ग्रीन कलर फिल करूँगी, जिससे हमारा जो alekhan है थोड़ा सा डिफरेंट बनेगा। और जैसे हमारे अदर लोगों के alekhan से भी ये हमारा alekhan अलग दिखेगा और ये काफ़ी ज़्यादा एग्जामिनर को इम्प्रेस करेगा, ठीक है। सो मेक श्योर आप अगर class 12th में है तो आप ये ध्यान रखें कि आप ऐसा alekhan बनाएं जो कि एग्जामिनर को इम्प्रेस करे और थोड़ा सा सुंदर बने alekhan, ठीक है। सो, यही सारी हैं। यहाँ पे देखिए अभी जो मैं कल ग्रीन कलर फिल कर रही हूँ उसमें मैंने थोड़ा सा येलो मिलाया हुआ है, जो ये पैरेट ग्रीन कलर से थोड़ा सा अलग बनाती है इस कलर को। ओके, सो अगर आपको कोई और भी डाउट हो रहा हो तो आप हमें ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं उसका रिप्लाई करने की ज़रूर से ज़रूर कोशिश करूँगी। और यही सारे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने डार्क ग्रीन कलर का यूज़ नहीं किया, क्यों? क्योंकि हमारा बेस में ना डार्क ग्रीन पह, सॉरी डार्क ब्लू पहले से है। अगर आप डार्क ग्रीन डाल देंगे तो वो थोड़ा सा क्या हो जाएगा, सेम सेम मैचिंग जैसा हो जाएगा, जो कि अच्छा नहीं लगेगा। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी डंडियाँ, सारी डिज़ाइनिंग पेटल ग्रीन कलर से फिल हो गई है। मैंने यहाँ पे लाइट ग्रीन कलर और येलोइश ग्रीन कलर का यूज़ किया था, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत बना रही है हमारे इस alekhan को। और आउटलाइनिंग के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी जस्ट थोड़ा सा डार्क ग्रीन कलर, ठीक है। अब गाइस ये मत सोचिएगा कि वो मैचअप हो जाएगा, बिल्कुल ऐसा नहीं है। बस आप इस alekhan को देखते रहिए ताकि आपको थोड़ा सा समझ में आ सके कि ये alekhan लास्ट तक दिखने कैसे वाला है, क्योंकि ओ, मैं ये चाहती हूँ कि थोड़ा सा सस्पेंस तो आपके लिए भी बना रहे ना। <laughs> सो मेक श्योर इस alekhan को देखते रहिए और सीखते रहिए कुछ नए और इंटरेस्टिंग आइडियाज़ जो कि हम alekhan में यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने जस्ट वाटर ऑयल टेक्निक का यूज़ करके थोड़े थोड़े ग्रीन कलर फिल किए हैं हमारे लीव्स में, और इसके आउटलाइनिंग के लिए मैं डार्क ग्रीन कलर यूज़ करूँगी, just hard dark green colour. वो कैसे बनेगा, ग्रीन में थोड़ा सा ब्लैक मिलाएंगे तो वो हार्ड डार्क ग्रीन कलर बन जाएगा, जिससे ये थोड़ा सा डिफरेंट लुक प्रोवाइड करेगा आपके alekhan को। ओके, मेक श्योर आप इस बातों का ध्यान रखें कि जब आप alekhan बना रहे हों तो वो आ, मतलब कलर की बैलेंसिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि मैं हर बार आपको बताती हूँ कि कलर की combination combination of the colour बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपके एग्जामिनर को इम्प्रेस करने के लिए, क्योंकि आप class 12th में हैं और आपको एग्जामिनर को इम्प्रेस करना है, बोर्ड में नंबर अच्छे लेने हैं, तो मेक श्योर आप घर पे इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करके जाएं alekhan की कि एग्ज़ाम में आपको कोई दिक्कत ही ना हो alekhan को चूज़ कर, alekhan में कलर चूज़ करने की। ओके, और भी अगर कोई डाउट हो रहा हो तो आप प्लीज़ हमें बताइएगा, हम आपकी हेल्प के लिए हैं ही। और अगर आप कोई न्यू वीडियो चाहते हैं, कोई अपने दिमाग का कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग तड़का बनाना चाहते हैं और हमें दिखाना चाहते हैं, तड़का मीन्स that is बहुत सुंदर सा alekhan बनाना चाहते हैं और हमें दिखाना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं और हमें दिखा सकते हैं कि आप कैसा alekhan बनाते हैं। और अगर आप अपने alekhan से रिलेटेड कोई टिप चाहते हैं सो वो भी आप हमें हमसे पूछ सकते हैं हमारे Telegram channel पे। वहाँ पे मैं हर एक बच्चे का रिप्लाई ज़रूर करती हूँ, क्योंकि मुझे मुझे बिल्कुल पता है कि वो सारे बच्चे जो हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन हैं वो बिल्कुल ही कुछ सीखने के पर्पज़ से ही आए हैं और वो कुछ सीखना ही चाहते हैं, इसीलिए मैं उनकी रिप्लाई ज़रूर से ज़रूर कर देती हूँ। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि जो हमारा लीफ है, मैं वहाँ पे दो टेक्सचर्स यूज़ करी हूँ, green colour and blue colour. So यहाँ पे मैंने ब्लू की लाइट शेड यूज़ की है। लाइट शेड that means आप वाटर ऑयल टेक्निक का यूज़ करके ब्लू कलर को फिल कर सकते हैं, या फिर उसमें बहुत ज़्यादा वाइट मिला करके उसको हल्का कर सकते हैं, या फिर आप स्काई ब्लू कलर में वाइट मिला करके इसको बहुत हल्का स्काई ब्लू कलर बना सकते हैं, ठीक है, जिससे थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट कलर आपको पता चल जाएगा और उस तरीके से आप अपने alekhan में कलर को यूज़ कर सकते हैं। सो बट ये ध्यान रहे तीन कलर से ज़्यादा नहीं यूज़ करना चाहिए आपको, क्योंकि मैंने जब पेपर पढ़ा था तो मैंने देखा था कि थ्री कलर ही बोलता है वहाँ पे कि लाइक थ्री कलर, तीन जल रंगों का प्रयोग करके एक alekhan बनाएं आप। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा रही हूँ, ये मैं मीड में टेक्सचर प्रोवाइड कर रही हूँ, जस्ट ये गोल गोल वाले टेक्सचर है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ताकि आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ में आ सके कि ये जो लीफ में मैंने डिज़ाइनिंग की वो कैसे की है। ओके, सो अब हम करेंगे एक नए टेक्निक का यूज़ करके लीफ में दूसरे तरीके से कलर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले मैंने ग्रीन कलर डाला, फिर बीच में मैंने थोड़ा सा एरिया छोड़ दिया है और यहाँ पे मैं फिल करूँगी ब्लू कलर, ताकि ये हमारा जो लीफ है थोड़ा सा डिफरेंट पैटर्न पे बन गया है। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो मैं जस्ट बीच में ब्लू कलर स्प्रेड कर रही हूँ और थोड़े थोड़े डिज़ाइनिंग्स की दे रही हूँ, और जस्ट जो ब्लू वाला कलर पार्ट है ना मैं उसको आउटलाइनिंग कर दूँगी ताकि ये थोड़ा सा अलग लगे, अलग लीफ जैसा। बिल्कुल सही समझा आपने। यहाँ पे देखिए मैंने स्टेम की आउटलाइनिंग हो गई है, जस्ट थोड़े से स्टेम और बचे हैं तो उसकी आउटलाइनिंग करने के बाद हम फिल करेंगे हमारे पिकक में कलर। सो पिकक में कलर फिल करने के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ light orange colour. Light orange colour बनाने के लिए आपको ऑरेंज कलर में थोड़ा सा वाइट मिलाना है, जिससे आपका ये पिकक वाला कलर जो है वो बिल्कुल इस तरह बन जाएगा जैसा आप डिजिटल स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो आप खुद भी बना के इसको ट्राई करिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इस कलर के साथ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं ऑरेंज कलर के साथ थोड़ा सा रेड कलर मिक्स करूँगी, जिससे हमारा ऑरेंज कलर थोड़ा सा डार्क हो जाए, लगे थोड़ा थोड़ा रेड है बट नहीं, ये कॉम्बिनेशन है रेड और ऑरेंज का। बहुत सारे बच्चे हमें कमेंट करते हैं कि मैम यदि ये तो बिल्कुल भी वैसा नहीं है जैसा आप दिखाती हैं, बिल्कुल वैसा। देखिए बच्चों, ऐसा होता क्यों है, क्योंकि आपका ये जो कलर मिलाने का क्वांटिटी है ना वो बिल्कुल बैलेंस नहीं हो पाता है, इस वजह से ऐसा होता है, ठीक है। सो मेक श्योर, मैं तो यही कहूँगी कि आप कई बार प्रैक्टिस करो, खुद ब खुद आ जाती है वो कि कितना क्वांटिटी में हमें कलर मिलाना है, कितना नहीं मिलाना है, कैसे हमारा कलर बहुत अच्छा बनेगा जिसकी जिस तरीके से हमें चाहिए, ठीक है। यहाँ पे भी देखो मैं थोड़ी थोड़ी मोटी आउटलाइनिंग दूंगी साइड साइड में, क्यों?
क्योंकि ये हमारा इनर शेड की तरह वर्क करेगा। आप यहाँ लास्टली मतलब इस वीडियो को पूरे तक अंत तक देखो, तब मुझे बताना क्या सच में ये वीडियो आपको अच्छा लगा ये नहीं लगा, क्योंकि I am damn sure कि ये वीडियो आपको अंत तक ज़रूर पसंद आने वाली है। वैसे आपने थंबनेल देखा ही होगा कि वीडियो कैसी बनी है, सो मेक श्योर लास्ट तक इंतज़ार करो कि ये टेक्सचर कैसे बनाया गया है इस alekhan में। ओके, सो यहाँ पे पहले हम इनर शेड प्रोवाइड कर देंगे। इनर शेड डालने के लिए हम तीन नंबर का ब्रश यूज़ करें हैं और फिर उसी ब्रश को साफ करके थोड़ा थोड़ा इनर शेड को अंदर की ओर स्प्रेड कर लेंगे पानी की मदद से, ठीक है, ताकि हम आउटलाइनिंग करें तो इनर शेड काफ़ी खूबसूरती से उभर के आए और ये दिखाई दे, ठीक है। क्योंकि आउटलाइनिंग करने के बाद ये थोड़ा सा ढक जाता है, इस वजह से हमें इसे थोड़ा सा अंदर की ओर स्प्रेड करना और इवन करना ज़रूरी है। जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल आप वैसा ही करो, बट हाँ ये ध्यान रखना कि इनर शेड प्रोवाइड करते वक्त में आपका ये जो ब्रश है बिल्कुल भी नीट एंड क्लीन होना चाहिए, अदरवाइज़ आपके आ, कोई भी कलर इसमें लगा है तो एक्सेस एरिया पे लग जाएगा, जो कि बहुत ख़राब लगेगा। Okay, So now it's time to do the outlining by the combination of the red and orange color. So यहाँ पे भी आप देख सकते हो वही जो रेड एंड ऑरेंज कलर का मैंने मिक्सचर बनाया था, बिल्कुल वही कलर मैं फिल कर रही हूँ यहाँ पे इस डिज़ाइनिंग को कंप्लीट करने के लिए। और उसमें मैं थोड़ी सी अलग तरीके की डिज़ाइनिंग बनाऊँगी, तो वो बिल्कुल भी आप देखिएगा लास्ट तक। ओके, सो यहाँ पे हमारी आउटलाइनिंग कंप्लीट हो रही है। लाइक यहाँ पे मैं तीन नंबर सॉरी ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ कर रही हूँ। वेल uh, आप ये ध्यान रखो कि ब्रश का कलेक्शन भी बहुत मैटर करता है, कौन सा पार्ट कलर करने के लिए कौन सा ब्रश यूज़ कर रहे हैं हम। सो, मैंने आपको हर टाइम पे हर वो ब्रश की जिक्र की है जो ब्रश मैंने यूज़ की है alekhan में। अगर आपको अभी भी कोई डाउट हो रहा हो, बहुत मेजर डाउट है, तो मेक श्योर आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इस वीडियो का आनंद लीजिए जैसे कि मैं ले रही हूँ। <laughs> ओके, वेल ले नहीं रही, आपको बता रही हूँ। सो here you can see इसकी कलगियाँ भी बनके तैयार हैं और यहाँ पे जस्ट हम वही कलर फिल करते हुए आगे की ओर बढ़ रहे हैं। और हाँ, ये बात ध्यान रखना कि जो मिक्सचर जब भी हम बनाते हैं तो वो एक बार में ही बन के तैयार हो जाना चाहिए, अदरवाइज़ आप दो बार अलग अलग मिक्सचर्स बनाओगे उसी कलर की तो वो डिफरेंट कलर बन जाते हैं। वेल मुझसे तो हो जाता है, इसीलिए मैं आपको कहती हूँ कि मेक श्योर जब भी आप बनाओ तो थोड़ा ज़्यादा बना लो कलर, ताकि वो आपको बच जाए, घटे ना, क्योंकि घटने के बाद जब दोबारा वही कलर बनाते हैं तो डिफरेंट शेड बन जाता है। मतलब देखने में वैसा ही रहता है बट गाढ़ा हल्का थोड़ा सा हो जाता है ये, ठीक है ना। सो मेक श्योर एक बार में ही उस कलर को कंप्लीट कर लीजिए। सो यहाँ पे मैंने जूम इन कर दिया है और अब यहाँ पे देखो मैं ये छोटे छोटे टेक्सचर्स प्रोवाइड करने वाली हूँ, तो वो कैसे किया जा रहा है। ये वाले वेवी शेप वाले मैंने आपको पिछली बार जब वीडियो में मैं बना रही थी तो मैंने पेंसिल से भी करके दिखाया था, तो वेल वो पेंसिल से नहीं करके छोड़ना है आपको, ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ करते हुए ये वेव शेप्स आपको प्रोवाइड करने हैं जैसे कि मैं दे रही हूँ। और बहुत सारे बच्चे कहेंगे कि मैम स्केच का यूज़ कर सकते हैं, तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं, स्केच का यूज़ नहीं करना है, नहीं तो फिर एग्ज़ाम में नंबर कट जाएंगे, जैसे कि हर बार आपकी कटते आए हैं, जैसा कि आप यूज़ कर लेते हो और कट जाते हैं मार्क्स। तो मेक श्योर आप स्केच का यूज़ ना करें अपने बोर्ड एग्ज़ाम में, आप ब्रश से ही प्रैक्टिस करो, क्योंकि एग्जामिनर इतना ज़्यादा शार्प माइंडेड होता है, वो देख के ही जान जाता है कि ब्रश से बनाया गया है या स्केच से बनाया गया है, क्योंकि स्केच के कलर थोड़े अलग दिखते हैं गाइज। ओके, सो यहाँ पे हमने जो डिज़ाइन थी वो भी थोड़ी खाली खाली दिखाई दे रही थी, तो यहाँ भी हमने थोड़ा सा जस्ट टेक्सचर फिल कर दिया है हमारे डिज़ाइनिंग में भी, ताकि थोड़ा सा ये भरा भरा दिखाई दे, क्योंकि जान ही रहे हो class 12th के लिए है, तो class 12th के लिए थोड़ा सा बढ़िया तो बनाना बनता है भाई। वैसे टेंथ के भी alekhan अच्छे बनते हैं, बट हाँ वो उनके लेवल का होता है, और ये class 12th के लेवल का बहुत अच्छा लग रहा है। और लास्टली आप देखोगे लास्ट में तो और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाला है। अब इसमें मेन पॉइंट तो इसका बचा ही है, so make sure main point देखे बगैर मत जाइएगा। अगर आप यहाँ तक वीडियो में रुके हैं तो अंत तक ज़रूर रुकिएगा और इस वीडियो को देखिएगा कि लास्ट में ये वीडियो कैसा लग रहा है आपको, और हमें कॉमेंट में बताना मत भूलना गाइस कि सच में कैसा लगा। ख़राब लगा होगा तो भी बताना कि क्या ख़राब लगा, आने वाली वीडियो में वो ज़रूर सुधारूंगी मैं। सो here you can see हमारा जो पिकक है ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गया। वेल ऑलमोस्ट नहीं कह सकते, पूरा ही पूरा बन के तैयार हो गया। इसमें कुछ कुछ टचअप्स हैं जो हमें देने हैं और वो टचअप्स आप देख सकते हैं। बिल्कुल मैं बहुत नॉर्मल मूड में दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ में आए। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ब्रश का ही यूज़ किया है, और ये नहीं कहना कि यार मैम आपने तो फिर स्केच यूज़ कर लिया है ये वो वगैरह वगैरह, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे कहते थे। हमें टेलीग्राम पे भी बहुत सारे बच्चे कहते हैं क्या स्केच यूज़ कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है, स्केच मत यूज़ करना। मैं कई बार बोल चुकी हूँ और बार बार बोल रही हूँ, स्केच मत यूज़ करना। ओके, सो यार यहाँ पे पिक कंप्लीट हो गया है। अब बारी है हमारे स्पेशल पॉइंट की। अब वो स्पेशल पॉइंट क्या है, बेस में टेक्सचर फिल करना है। ये थोड़ा फास्ट फॉरवर्डिंग है क्योंकि टेक्सचर फिल करने में ऑलमोस्ट मुझे ट्वेंटी मिनट्स लगे थे। So here you can see हमारा ये रहा टेक्सचर कंप्लीटेड, हमारा alekhan. अब बताओ हमें कैसा लग रहा है, इसको रुको थोड़ा जूम इन कर देती हूँ।